आज हम जानेंगे कि दलहनी फसलों में कीट प्रबंधन कैसे करें।
दलहनी फसलों में रबी के मौसम में किसान भाई मसूर और मटर, जो मटर दो तरह का होता है, एक सब्जी वाला मटर और एक फील्ड भी होता है जिसको जिसका छोला बना के लोग खाते हैं, तो उसकी एक खेती होती है। और इन दोनों फसलें ऐसी है जो जिसमें कि हमारे राज्य में पानी का भी अभाव है, सिंचाई का। अगर दूसरी फसल आप लीजिए तो ज़्यादा पानी देना पड़ता है, गेहूँ लीजिए पाँच छः देना पड़ेगा, और इसमें है कि बहुत ही न्यूनतम पानी में ये फसल तैयार हो जाता है।
हम्म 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 हम्म
जो कहिए कि यूँ ये कहिए कि कम पानी में अच्छा लागत भी देता है। और आजकल हमारे जो दलहनी फसलें हैं, दालों के दाम भी किसान अच्छा मिलता है, बाज़ार भाव भी बहुत है। और रही बात किसान भाई की, जो मटर और मसूर जो लगाते हैं, ये दोनों फसलें जो है लेगुमिनस फैमिली की है, उसमें प्राय प्राय एक ही तरह के कीट लगते हैं।
हम्म
अगर हम कीटों की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ की भूमि खास करके लाल ज़मीन है, अपलैंड है, एसिडिक है, तो उसमें एक तो दीमक का प्रकोप होता है रबी के मौसम में खास करके, जो कि भूमि में रह के कीड़े रहते हैं, जड़ों को काट के काफ़ी नुकसान पहुँचा देते हैं। फिर जैसे फसलें बड़ी होती है तो उसमें फिर कुछ रस चूसने वाले कीड़े भी, ठंडा पड़ता है तो एक माहू कीड़ा होता है, उसका भी प्रकोप होता है। फिर खास करके जब पौधे बड़े होते हैं, जो बहुत ही हानिकारक हमारे राज्य में जो कीट पहुंचाता है, खास करके फल छेदक समूह का कीड़ा है, जो फल छेदक कीड़ा है, ये कीड़े जो है नुकसान पहुंचाते हैं। और रही बीमारी के बाद, तो मुख्यतः दो तरह की बीमारियाँ यहाँ देखी जाती हैं मटर में। ये आपका एक होता है कि पाउडरी मिल्ड्यू होता है, देखेंगे सफ़ेद सफ़ेद पाउडर पत्ते पर दिखेंगे, और दूसरा एक किट किट बीमारी होता है जो कि होता है।
हम्म।
और मसूर में खास करके एक जहाँ भी किसान भाई लगातार लगा रहे हैं तो एक एक विल्ट जो है सूखने की बीमारी होती है। जी।
तो डॉक्टर साहब ये जो कीट आते हैं उनके प्रबंधन की अगर हम जब बात करते हैं तो कुछ फसलें जो होती हैं जैसे कि आपने को बताया कि मटर वाले छेमी के रूप में भी प्रयोग करते हैं और दाना के रूप में भी, तो इसमें अगर जैविक कीटनाशक की बात करें और रासायनिक में तो कौन सा बेहतर होता है और कैसे कैसे इसका प्रयोग करें?
जी। जी जी। देखिए, अगर किसान भाई अगर समेकित कीट प्रबंधन करें, बीज लगाने से लेकर फसल तैयार होने तक अगर कुछ विधियाँ अपनाएं तो हो सकता है शायद उनको रासायनिक कीटनाशक डालने की जरूरत ना पड़े।
हम्म, हम्म,
तो मैं सर्वप्रथम ये बोलना चाहूँगा, मटर हो या मसूर हो, किसान भाई अगर खेती कर रहे हैं तो बीज उपचार कर लें।
हम्म, जी।
ये बीज उपचार एक ऐसा तरीका है कि जिससे कम लागत में भी और शुरू के समय में भी है, उसमें कुछ करना नहीं, एक किलो बीज हो उसमें या तो पाँच मिलीलीटर इमिडाक्लोप्रिड या क्लोरोपाइरीफॉस की नाम दवा आती है, उससे मिला करके बीज को उपचारित कर लें। और उसमें साथ ये होता है चूँकि और एक होता है कि दवा होती है बीमारी से बचने के लिए भी है, कार्बामेंडाजिम है दो ग्राम, उससे भी कर लें।
हम्म,
और ख़ास करके ये दोनों फसलें जो हैं दलहनी फसलें हमारे हैं, इसलिए राइजोबियम से भी बीज का उपचार करें।
हम्म,
तो किसान अगर बीज उपचार करके लगा देते हैं तो पहले तीस दिन तक बहुत सारे कीट का प्रकोप से हमारी फ़सलें मसूर और मसूर बच जाती है, खास करके दीमक से भी। और जहाँ तक रबी के समय में खेत की अच्छे से तैयारी करें और अच्छा सड़ा गला खाद डालें, खरपतवार निकाल दें, क्योंकि ये सब जो होता है दीमक का कच्चा भोजन होता है, उसको लगाएँ।
हम्म।
और मैं किसान भाई को सलाह देना चाहूँगा, खास करके जब भी कोई मटर और मसूर लगाते हैं तो प्राय ऐसा पाया गया है कि अगर छः लाइन आप मसूर की या मटर के लगाएँ और दो लाइन सरसों लगा दें, फिर छः लाइन लगाएँ, तो इससे क्या होता है, बहुत सारे जो माहू आते हैं कीड़े ना, उससे फसल का बचाव हो जाता है।
हम्म। हम्म।
और दूसरा बात है कि किसान को अतिरिक्त आय के रूप में भी कुछ मिल जाता है। तो किसान भाई खास करके इससे लगाएँ तो रस चूसने वाले कीटों से भी काफ़ी प्रभाव बढ़ जाता है। अगर बहुत ही समय में जब बादल मौसम हो गया, जनवरी के महीने में किसान भाई देखेंगे ठंडा पड़ रहा है, तो मसूर में खास करके माहू का प्रकोप होता है।
हम्म।
तो जब माहू का प्रकोप होता है तो शुरू की अवस्था में देखें कि कम कीड़े हैं तो नीम से निर्मित दवा का छिड़काव करें, जैसे एजाडिरेक्टिन है, उसकी थाउजेंड पी पी एम की जो आती है आप दवा, उसको एक लीटर पानी में मिला के आप छिड़काव करें, तो इससे क्या होता है कि बहुत सारे रस चूसने वाले कीड़े समाप्त हो जाते हैं। और दूसरे भाई किसान भाई को थोड़ा सा आधुनिक तरीके में जाना होगा। आप हमारा पीला प्रपंच उपलब्ध है मार्केट में और कोई बहुत महंगा भी नहीं है, आप उसको लगाएं।
हम्म।
उससे क्या होता है कि बहुत सारे रस चूसने वाले कीड़े उस प्रपंच में आकर चिपक जाते हैं। उससे किसान भाई को दो फायदा होगा। एक तो ये होगा कि वो देख लेंगे कौन सा कीड़ा चिपका है, स्वतः नियंत्रण होगा। जब ये लगातार बहुत कीट आ रहे हैं, उसमें फंस रहे हैं, तो हम किसी भी दवा के लिए जाएंगे, वरना हम नहीं जाएंगे।
हम्म।
और रही जब बात फल छेदक समूह का कीड़ा लगता है खास करके, तो उसमें भी नीम से निर्मित दवा डालें। नीमगिरी का जैसे हम लोग हमेशा बताते रहते हैं कि नीम के बीज को उसको बर्बाद ना होने दें।
हम्म।
आपके घर गांव में घर में अगर बीज है तो उसको आप चुन लें, चुनने के बाद उसको आप छाया में सुखा करके चूरा बना कर रख लें और एक किलो बीज पाउडर को आप 20 लीटर पानी में मिला करके सुबह रात में डाल दें, सुबह छान लें, उसमें थोड़ा सा टीपॉल मिला करके या कुछ सस्ता वाला सरफ वो मिला करके छिड़काव करें तो उससे बहुत नियंत्रण हो जाता है।
हम्म। हम्म।